हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखते हैं P-Block के elements. P block, P block elements के चैप्टर से कुछ आपके जो भी क्वेश्चन हैं जो आपके U.P Board में आते हैं, इन सभी को हम लोग देखते हैं एक एक करके। आइए देखते हैं इसको, ठीक। तो देखिए, देखिए क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि ट्राई हैलाइड, ये हैलाइड है आप जान लीजिएगा, ट्राई हैलाइडों से पेंटा हैलाइड अधिक सहसंयोजी क्यों होते हैं। ये प्रश्न आता है कि ट्राई हैलाइड, जैसे आप ये देखिए पी सी एल थ्री है और पी सी एल फाइव है, ठीक। तो ये कहा गया कि ट्राई हैलाइड से पेंटा हैलाइड अधिक सहसंयोजी क्यों होता है, यह पेंटा हैलाइड क्यों अधिक सहसंयोजी है। सहसंयोजी बंध इसमें, अ, दोनों में होते हैं, लेकिन अधिक क्यों यह सहसंयोजी होता है, ये बात जानना है। तो देखिए आप बताएंगे कि जो पेंटाहैलाइड होता है, यह यहाँ जरा देखें, एक एक करके समझें तो फिर अभी आपको डिटेल बताते हैं। किसी अणु में केंद्रीय परमाणु की जितनी उच्च धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था होती है, उसकी ध्रुवण क्षमता उतनी ही अधिक होती है, जिसके कारण केंद्रीय परमाणु अन्य परमाणु के मध्य बने आबंध में सहसंयोजी गुण बढ़ता जाता है। अब जैसे आप देखेंगे इसी प्रकार देखें, अ, पेंटाहैलाइडों में केंद्रीय परमाणु, पेंटाहैलाइड में यानी पी सी एल फाइव में यही केंद्रीय परमाणु फास्फोरस है, तो इसका ऑक्सीडेशन नंबर प्लस फाइव होता है, और इसीलिए, इसीलिए इसमें आप जान रहे हैं कि क्या होगा, उच्च इसमें, अ, देखने को मिलता है आपको सहसंयोजी गुण, जबकि ट्राई हैलाइडों में प्लस थ्री होता है, और इसीलिए ट्राई हैलाइडों से पेंटाहैलाइड अधिक सहसंयोजी होते हैं, ठीक। तो ये समझ गए होंगे। आपको ये जानना है कि ऑक्सीडेशन नंबर सेंट्रल, अ, जो एटम होगा, ये सेंट्रल एटम यानी कि सेंट्रल, ये आपका यहाँ मेटल नहीं कहना है, ये क्या है, नॉन मेटल है, ठीक है। तो सेंट्रल एटम आप कहिए, उसका ऑक्सीडेशन नंबर अधिक होगा तो वह क्या होगा, उसमें सहसंयोजी गुण अधिक होगा, ठीक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आप देखिए सेकंड, कि वर्ग पंद्रह के तत्वों के हैलाइडों में बिस्मथ हाइड्राइड सबसे प्रबल अपचायक क्यों है। तो आप बताएंगे कि वर्ग पंद्रह के तत्वों के जो हाइड्राइड होते हैं, वर्ग पंद्रह में आपके कौन-कौन से आ जाएंगे, ये नाइट्रोजन आ जाएगा, याद होगा आपको, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, है ना, सब भिखारी। तो ये तो आपको याद ही होगा। ट्रिक बताया गया था वर्ग पंद्रह के तत्वों को याद करने के लिए। तो बिस्मथ जो है ये भी बनाता है, एन एच थ्री बनाएगा, P H three, A S H three, S B H three, B I H three. तो यही बात हो रही है कि बी आई एच थ्री के प्रबल अपचायक होने का कारण यह है कि इस वर्ग के हाइड्राइडों में बी आई एच यानी बिस्मथ और हाइड्रोजन के आबंध की लंबाई सबसे अधिक होती है, क्योंकि बिस्मथ का आकार सबसे अधिक होता है, जिसके कारण बी आई एच थ्री सबसे कम अस्थायी है। और सबसे कम अस्थायी अगर है तो क्या होगा, यह हाइड्रोजन को जल्दी रिलीज करेगा, और जो जितना जल्दी हाइड्रोजन रिलीज करेगा आप जान रहे हैं तो वही प्रबल अपचायक कहा जाएगा। ठीक, तो ये समझ गए होंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, एन टू कमरे के ताप पर कम क्रियाशील क्यों है? नाइट्रोजन गैस कमरे के ताप पर कम क्रियाशील क्यों है? क्योंकि नाइट्रोजन कमरे के ताप पर इसलिए क्रियाशील होता है कि इसमें नाइट्रोजन नाइट्रोजन के मध्य ट्रिपल बॉन्ड होता है। ठीक है, जो पी पाई पी पाई अतिव्यापन के कारण त्रिआबंध है। देखें नाइट्रोजन नाइट्रोजन पर ट्रिपल बॉन्ड बनता है, इसीलिए इस बॉन्ड को तोड़ने में बहुत अधिक एनर्जी लगती है और इसीलिए यह क्या होता है, कम क्रियाशील होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमोनिया की लब्धि को बढ़ाने के लिए आवश्यक स्थितियों का वर्णन करना है। तो अमोनिया का निर्माण हैबर विधि द्वारा किया जाता है, आपको पता है, और इसकी लब्धि बढ़ाने के लिए लासातेलीय नियम, लासातेलीय नियम आप पढ़े होंगे, है ना, वो अधिशोषण अवशोषण वाले चैप्टर में। तो इस सिद्धांत के अनुसार ये निम्नतम स्थितियाँ होनी चाहिए। तापमान एक तो 700 केल्विन मतलब 500 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। उच्च दाब जो है वह 200 वायुमंडलीय दाब, हैबर विधि में आपको पता है 200 वायुमंडलीय दाब, 500 डिग्री सेल्सियस ताप, और उत्प्रेरक आप यूज करते हैं वहाँ पर, या तो देखिए जैसे ये पोटेशियम ऑक्साइड तथा एल्युमिनियम, ये डाई एल्युमिनियम पेंटा ऑक्साइड के मिश्रित आयन आय, ये आयरन ऑक्साइड आप यूज करते हैं, है ना। तो वहाँ मॉलिब्डेनम का भी यूज आप कर, कर सकते हैं, ठीक है, वो तो वर्धक का काम करेगा। तो वहाँ पर आपको हैबर विधि द्वारा अधिक एन एच थ्री प्राप्त होता है। तो ये स्थितियाँ हैं, जानते रहिए, ठीक है। वैसे आपको ये बताया गया होगा कि एन टू एच टू से क्रिया करता है एन टू एच टू से क्रिया करता है तो किसके उपस्थिति में पाँच सौ पाँच सौ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देते हैं और साथ ही साथ दो सौ वायुमंडलीय दाब है ना, और आयरन और मालिब्डेनम की प्रेजेंस में क्रिया होती है तो ये N H three N H three है ना, इसको बैलेंस कर लीजिए तो आपको ये हैबर विधि द्वारा ये अमोनिया प्राप्त होता है। तो इस तरीके से ये ये सब स्थितियाँ हैं, इनको आपको लिखना होता है। ठीक, देखते हैं question number next, C U two plus ion के साथ अमोनिया कैसे क्रिया करती है। तो सी you two plus के साथ अमोनिया ये क्रिया किस लिए करती है, आपको वैसे भी एक चैप्टर पढ़े होंगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है ना, तो इसका सी यू का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो फोर होता है। ठीक है, इसलिए सी you two plus अगर आप सी यू का देखें ट्वेंटी नाइन क्रमांक होता है सी यू का, दो इलेक्ट्रॉन निकल गया तो कितने इलेक्ट्रॉन अब सी you two plus में बचे, तो सी you two plus में इलेक्ट्रॉन कितने बचे, ट्वेंटी सेवन बचे, है ना। अब एन एच थ्री, एक एन एच थ्री एक लोन पेयर डोनेट करेगा तो चार एन एच थ्री कितने करेंगे, चार दूनी आठ करेंगे, तो आठ अब आप जोड़ेंगे तो पैंतीस। देखिए इफेक्टिव एटॉमिक नंबर जो है वो सी यू का कितना आ गया, थर्टी फाइव आ गया। थर्टी सिक्स होता तो मोस्ट स्टेबल में होता। तो इस तरीके से जानते रहिए, उसके क्लोजेस्ट भी होता है, है ना। तो इसीलिए इस तरीके से ये क्रिया करता है। और देखें C U N S three का होल फोर ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर और सी you two plus ये एक्वस मीडियम आयन के रूप में ये होता है। और ये गहरा नीला सी you two plus जो है ये ब्लू कलर, ब्लू कलर, ठीक है, नीले रंग का होता है। तो इस तरीके से आप बताएंगे। ठीक, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एन टू ओ फाइव में नाइट्रोजन की सहसंयोजकता क्या है। एन टू ओ फाइव में नाइट्रोजन की सहसंयोजकता देखिए क्या है, तो यहाँ आप देखकर अच्छे से समझ सकते हैं कि नाइट्रोजन के बाहर जो होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो तो यहाँ बंध बनाने में चले जाएंगे ऑक्सीजन से, यहाँ कोऑर्डिनेट करेगा और सिंगल बॉन्डेड ये जुड़े रहते हैं ऑक्सीजन से मिडल में, और फिर दूसरे साइड भी ठीक पहले की तरह आपको बनाना होता है। तो सहसंयोजकता इलेक्ट्रॉनों के सहभाजित युग्मों की संख्या पर डिपेंड करता है। चूँकि एन टू ओ फाइव में प्रत्येक नाइट्रोजन परमाणु पर इलेक्ट्रॉनों के चार सहभाजित युग्म उपस्थित हैं, जैसा कि देखिए ये दिया गया है, तो इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा होगा। ठीक, सहभाजित दो तो यहाँ मिला, देखिए दो यहाँ, एक यहाँ तीन और यहाँ चार, ठीक चार सहभाजित, क्योंकि ये क्या करता है कि अपने दोनों इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करता है, तो ये जो एरो से दिखाते हैं इसको उपसहसंयोजी बंध कहते हैं। ठीक, तो ये तो आप समझ गए होंगे।
अब इसीलिए एन टू ओ फाइव में नाइट्रोजन की सहसंयोजकता कितनी है? फोर है, ठीक है, जानते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पी एच थ्री से पी एच फोर प्लस का आबंध कोण अधिक है, ऐसा क्यों? ठीक, तो देखिए पी एच थ्री तथा पी एच फोर प्लस यानी कि ये फा, ये आपका क्या है फास्फीन, लेकिन ये पी एच फोर प्लस जो है फास्फोनियम आयन है। इन दोनों में, इन दोनों में ई एस पी थ्री संकरण देखने को मिलता है। पी एच फोर प्लस में चारों कक्षक, चारों कक्षक आबंध, आबंधित होते हैं, ये जुड़े होते हैं, जबकि पी एच थ्री में फास्फोरस पर इलेक्ट्रॉनों का एकाकी युग्म, मतलब युग्मित इलेक्ट्रॉन, जोड़े में इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है। किस पर? पी एच थ्री पर। जो पी एच थ्री में एकाकी युग्म आबंध युग्म प्रतिकर्षण के लिए उत्तरदायी होता है, जिससे आबंध आपको पी एच थ्री में देखने को मिलता है क्या? एक सौ नौ अंश अट्ठाईस मिनट, एक सौ नौ अंश अट्ठाईस मिनट से भी कम होता है। एस पी थ्री में तो नॉर्मली एक सौ नौ अंश अट्ठाईस मिनट होता है, लेकिन उससे भी कम इसमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए कितना मिलेगा आपको, यहाँ फिगर से आपको स्पष्ट हो जाएगा, ज़रा चेक करिए। देखिए इसमें पिरामिडी ये स्ट्रक्चर बनाता है क्योंकि यहाँ लोन पेयर देखने को मिल रहा है, जबकि आपको पी एच फोर प्लस में यहाँ देखने को मिलेगा एक सौ नौ अंश अट्ठाईस मिनट, जबकि यहाँ पर नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री आपको यहाँ एंगल देखने को मिलेगा और सिक्सटी मिनट। तो क्यों कम हो गया? क्योंकि यहाँ लोन पेयर होता है, ठीक। इस तरीके से आप समझ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि क्या होता है जब श्वेत फास्फोरस को सी ओ टू के अक्रिय वातावरण में सांद्र कास्टिक सोडा विलयन के साथ गर्म किया जाता है। तो सफ़ेद फास्फोरस को जब आप सोडियम हाइड्रोक्साइड और जल के प्रेजेंस में क्रिया करवाते हैं तो सी ओ टू का यहाँ एटमॉस्फेयर वातावरण होता है, तो फास्फीन गैस बनती है और सोडियम हाइपोफास्फाइट। ये रिएक्शन याद कर लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है। कभी पूछता है फास्फीन बनाने का रासायनिक समीकरण दीजिए, केवल समीकरण ही पूछ लेगा दो नंबर से। तो ये आपको याद होना चाहिए कि सफ़ेद फास्फोरस के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड का जलीय विलयन रहता है, इसके साथ क्रिया करवाएंगे तो फास्फीन और सोडियम ये हाइपोफास्फाइट का निर्माण होता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या होता है जब पी सी एल फाइव को गर्म करते हैं। ये तो सिंपल है, जब पी सी एल फाइव को गर्म करते हैं तो पी सी एल थ्री और सी एल टू, आप वैसे जानते होंगे जैसे ये पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर है, ज़रा देखिए।
ये है पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर। यहाँ एक एक इलेक्ट्रॉन ये क्लोरीन है ना, देखिए सिंगल हेडेड एरो से इसे दिखाते हैं, तो यही वीक वीक बॉन्ड होते हैं ये और ये, इसलिए सी एल टू अलग हो जाता है और पी सी एल थ्री अलग हो जाता है। ठीक, चलिए ये क्विक रिवीजन एक हो रहा है अभ्यास प्रश्नों का। पी सी एल फाइव की भारी, भारी जल में जल अपघटन अभिक्रिया का संतुलित समीकरण आपको लिखना है। तो पी सी एल फाइव के साथ डी टू ओ भारी जल सूत्र है, क्रिया करवाएंगे तो P O C L three phosphoryl chloride, ये पॉइजनस होता है, और ये deuterium chloride D C L मिलेगा टू मॉलिक्यूल। ठीक, सिंपल है। अब देखिए ये पूछा जाता है प्रश्न कि H three P O four की क्षारकता क्या है। क्षारकता मतलब यहाँ आपको चेक करना है ओ एच ओ एच जहाँ पर देखने को मिलेंगे, जितना एच ओ से जो एच जुड़ा रहेगा वही निकलेगा और नहीं निकल सकते, इसलिए आप यहाँ बताएंगे कितना होगी क्षारकता, तो तीन बताएंगे। ठीक, स्ट्रक्चर तो आपको बताया ही गया है कि अगर पी सी एल ये sorry H three P O four अगर है तो सबसे पहले स्ट्रक्चर बनाए क्या, डबल बॉन्डेड आप ऑक्सीजन जोड़ दिए करें। इसके बाद देखिए कितने ऑक्सीजन बच रहे हैं, तीन बच रहे हैं, तो तीन को आप ऐसे जोड़ दें, और हाइड्रोजन भी तीन है तो हाइड्रोजन तो यहीं जुड़ जाएगा, ठीक, इन्हीं ऑक्सीजनों से जुड़ जाएगा। और अब इस फास्फोरस के पास पांचों इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, बंद बना लिए, तो यहाँ से एच निकलेगा, यहाँ से एच, यहाँ से, इसलिए इसकी जो क्षारकता होगी वो कितनी होगी, तीन होगी। ठीक, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, क्या होता है जब H three P O four को गर्म करते हैं, तो H three P O sorry H three P O four यहाँ, हाँ चलिए ठीक है, आप देख लीजिए H three P O four को गर्म करते हैं अगर, यहाँ दिया है H three P O three, तो यहाँ ये H three P O three, H three P O three को गर्म करते हैं, ये होना चाहिए था। तो H three P O three को गर्म करते हैं तो क्या होगा, आर्थ्रो, आर्थ्रोफास्फोरिक अम्ल H three P O four और ये फास्फीन गैस। ठीक है, तो यहाँ ज़रा देखिए ये क्वेश्चन ठीक नहीं लग रहा क्योंकि यहाँ लिखा है कि आर्थ्रोफास्फोरिक अम्ल या फास्फोरस अम्ल, ठीक है, फास्फोरस अगर होगा तो यहाँ थ्री होना चाहिए, गर्म करने पर असमानुपातिक होकर के आर्थ्रोफास्फोरिक अम्ल या फास्फोरिक अम्ल या फास्फीन देता है, तो ठीक इसको आप छोड़िए, ठीक क्वेश्चन ही सही नहीं लिखा है।
देखिए नेक्स्ट, सल्फर के महत्वपूर्ण स्रोतों को सूचीबद्ध करना है। तो ये तो आप जान लीजिए सल्फर कहाँ कहाँ से प्राप्त होगा, हो, होता है। भूपर्पटी में सल्फर की मात्रा 0.03 से 0.1 परसेंट होती है। संयुक्त अवस्था में सल्फर सल्फेट के रूप में जिप्सम, जिप्सम का सूत्र याद रखिए C A S O four into two H two O. Epsom एक होता है M G S O four into seven H two O. Barite B A S O four तथा सल्फाइड के रूप में गैलेना में पी बी एस है ना, और zinc blood Z N S, pyrite, copper pyrite इसी को आप कहते हैं C U F E S two, इनमें पाया जाता है। कार्बनिक पदार्थों जैसे अंडे में है ना, प्रोटीन, लहसुन, प्याज, सरसों, बाल, हेयर में, और फर जैसे आप पक्षियों के पंख देखते हैं उसमें सल्फर पाया जाता है। और ज्वालामुखी में सल्फर के अंश कुछ एच टू एस गैस के रूप में पाए जाते हैं। तो ये याद रखिए, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये। ये देखिए वर्ग सोलह के तत्वों के हाइड्राइडों के तापीय अस्थायित्व के क्रम को लिखना है। तो वर्ग सोलह के तत्व आप जानते हैं क्या है, ये याद रखिए O S S E T E P O, old style से टीपो याद होगा। तो इनके साथ ये कहा गया कि इनके हाइड्राइड, हाइड्रोजन जोड़ेंगे तो यहाँ एच टू ओ मिलेगा, H two S, H two S E, H two T E. ये तो आप छोड़िए, पोलोनियम रेडियो एक्टिव है, लिखना चाहेंगे तो एच टू पी ओ लिख सकते हैं। तो अब कहा गया अस्थायित्व, जैसे जैसे ऊपर से नीचे आएंगे आकार बड़ा होता है, अस्थायित्व घटेगा, तो इसलिए एच टू ओ ज़्यादा स्टेबल, फिर एच टू एस, फिर एच टू एस ई, फिर एच टू टी ई, फिर एच टू पी ओ। तो ये स्थायित्व का क्रम आप लिख सकते हैं, आसान था। ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। एच टू ओ एक द्रव है तथा एच टू एस गैस क्यों, ये पूछा जाता है। तो देखिए आप क्या बताएंगे यहाँ, जरा समझिए। तो आप बताएंगे ऑक्सीजन के छोटे आकार, ऑक्सीजन जो होता है छोटा आकार होता है और उच्च विद्युत ऋणात्मकता के कारण एच टू ओ में अंतराणविक हाइड्रोजन बंध पाए जाते हैं। अंतराणविक हाइड्रोजन बंध देखने को मिलेगा इसमें एच टू ओ में, और कमरे के ताप पर इसीलिए यह द्रव अवस्था में पाया जाता है। जबकि एच टू एस सल्फर के बड़े आकार, जैसे ओ एस है तो ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो आकार तो बढ़ेगा ही, इसलिए सल्फर का आकार बड़ा होता है और इसलिए इसमें हाइड्रोजन बंध भी नहीं बनता। हाइड्रोजन बंध केवल किसमें बनते हैं, फोन याद रखे रहिए, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के मध्य हाइड्रोजन बंध बनते हैं। तो सल्फर तो इसमें नहीं आया, जबकि ऑक्सीजन आ गया तो ऑक्सीजन के मध्य बनता है। तो ये जानते रहें आप। अतः इसके अणुओं के मध्य दुर्बल वांडरवाल बल कार्य करता है। किसके? एच टू एस के मध्य दुर्बल वांडरवाल बल, जबकि इसके मध्य हाइड्रोजन बंध। और इसी कारण कक्ष ताप पर मतलब कमरे के ताप पर एच टू एस गैस होती है और एच टू ओ द्रव होता है। तो ये जानते रहिए। और देखिए जरा सा, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व ऑक्सीजन के साथ सीधे अभिक्रिया नहीं करता? जिंक, टाइटेनियम, प्लेटिनम और एफई। तो प्लेटिनम एक, एक क्या है? उत्कृष्ट धातु है। आप जानते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में हाइड्रोजन के नीचे है ना, नीचे की तरफ उपस्थित है और इसकी पहली चार आयनन एंथैल्पियों का योग बहुत अधिक होता है, इसीलिए यह ऑक्सीजन से सीधे संयोग नहीं करता। और दूसरी ओर जबकि जिंक, टाइटेनियम, एफई ये सक्रिय धातु हैं, इसलिए ये ऑक्सीजन से सीधे क्रिया करके उनके संगत ऑक्साइड बना लेती हैं। तो इसका आंसर आपका प्लेटिनम देना है। ठीक, जानते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित अभिक्रियाओं को पूर्ण करना है। सी टू एच फोर के साथ ओ टू की क्रिया करवाइए। तो देखिए सी टू एच फोर के साथ ओ टू क्रिया करवाएंगे तो सी ओ टू और एच टू ओ बनेगा। एल्यूमिनियम के साथ क्रिया करवाएंगे तो एल टू ओ थ्री बनेगा। ठीक है, आसान सा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जरा चेक करिए। देखिए ओ थ्री ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारक की तरह क्यों क्रिया करती है? ओजोन देखिए, क्योंकि ओजोन का विघटन होता है तो यहाँ देखें नवजात ऑक्सीजन बनता है और इसीलिए यह ऑक्सीकारक की तरह व्यवहार करता है। जानते रहिए ओ थ्री शीघ्रता से अपघटित होकर नवजात ऑक्सीजन उत्पन्न करता है जो विभिन्न पदार्थों को ऑक्सीकृत कर देती है, इसलिए यह प्रबल ऑक्सीकारक की तरह क्रिया करता है। तो ये बातें आप जानते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन की मात्रात्मक आकलन कैसे किया जाता है? तो ये तो उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, जबकि देख लीजिए जब ओजोन पोटेशियम आयोडाइड के आधिक्य में, जिसे बोरेट बफर पीएच इसका 9.2 इसके साथ बफरीकृत करते हैं तो ये अपक्रिया कर लेती है, तो आयोडीन उत्पन्न होता है। इसे सोडियम थायोसल्फेट के मानक विलयन के साथ अनुमानित करते हैं और इस प्रकार ओजोन का मात्रात्मक आकलन करते हैं। ठीक, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं। देखिए ये आपका ये क्वेश्चन है इम्पोर्टेंट। क्या होता है जब सल्फर डाइऑक्साइड को आयरन थर्ड, आयरन थर्ड का मतलब एफई के ऊपर थ्री प्लस है, ठीक है, इसके लवण के जलीय विलयन से विलयन में हम अगर प्रवाहित करते हैं किसको, सल्फर डाइऑक्साइड को, एस ओ टू को, तब क्या होगा? तो देखिए एस ओ टू अपचायक की भांति कार्य करती है, इसीलिए यह आयरन थर्ड आयरन थर्ड लवण को आयरन सेकंड लवण में अपचयित कर देती है। कौन? एस ओ टू। तो देखिए एस ओ टू पहले तो जैसे जल के साथ क्रिया करवाए तो क्या मिला आपको? S O four two minus और यहाँ आयन फोर एच प्लस दो इलेक्ट्रॉन। अब यही देखिए पार्टिसिपेट करता है, यही दो इलेक्ट्रॉन जो है ये एक्सेप्ट करता है जब एफ ई थ्री प्लस इसके देखिए ये दो आयन हैं तो two F E two plus में कन्वर्ट होता है, इसलिए अब ओवरऑल अगर आप चेक करेंगे तो F E three plus F E two plus में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए आप कहेंगे कि यह क्या है, यह एस ओ टू अपचायक की भांति कार्य किया। ठीक है, <coughs> सॉरी, देखिए तो ये जानते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दो सल्फर और ऑक्सीजन आबंधों की प्रकृति पर टिप्पणी कीजिए जो एस ओ टू अणु बनाते हैं। क्या एस ओ टू अणु के ये दोनों सल्फर और ऑक्सीजन आबंध समतुल्य हैं? तो एस ओ टू में बनने वाले दोनों सल्फर ऑक्सीजन आबंध सहसंयोजक होते हैं। अनुनादी संरचनाओं के कारण ये समान रूप से प्रबल होते हैं। तो आप चेक भी करते हैं, जैसे एस ओ टू का अगर आप स्ट्रक्चर बनाते हैं तो इस तरीके से देखिए, इसीलिए ये यहाँ देखिए इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। तो ये स्टेबल होता है इसी कारण है, ठीक है, डबल बॉन्डेड होता है और स्टेबिलिटी को गेन करता है। तो एस ओ टू की उपस्थिति का पता कैसे लगाया जाता है? तो देखिए एस ओ टू एक तीक्ष्ण गंध वाली गैस है, इसकी उपस्थिति को निम्नलिखित दो परीक्षणों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। एस ओ टू गुलाबी बैंगनी रंग के अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर जिसे आप कहते हैं, इसके यहाँ देखिए जरा क्या दिया गया है, सेवन यानी ऑक्सीडेशन नंबर जो होगा वो एम एन का अगर आप चेक करेंगे तो वो प्लस सेवन होगा। इसके विलयन में M N O four minus के M N two plus ion में अपचयित के कारण रंगहीन कर देता है। तो ये रिएक्शन आप देखकर समझ पा रहे होंगे कि एम एन ओ फोर जो होता है गुलाबी रंग का होता है, लेकिन ये इसको अपचयित करके रंगहीन कर देता है। तो ये रिएक्शन याद रखिए, एस ओ टू जो है यह एम एन के, के M N K M N O four के गुलाबी रंग को ये कन्वर्ट कर देता है किसमें, एम एन, एम एन में। और वैसे अगर आप देखेंगे तो ये M N S O four के रूप में देखने को मिलता है। और दो रिएक्शन पूछा था तो एक और देखिए, जैसे K two C R two O seven नारंगी रंग का होता है, इसको भी ये चेंज कर देता है किसमें, हरे रंग में। तो यहाँ क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर अगर आप चेक करेंगे तो क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर अगर आप चेक करिए, देखिए कितना हो गया, सात दूनी चौदह हो गया और चौदह फिर उसमें दो, यहाँ प्लस सिक्स आ जाएगा, है ना, प्लस सिक्स से ये प्लस थ्री में कन्वर्ट कर देता है, तो नारंगी रंग हरे में बदल जाता है, ये जानते रहिए। और देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन तीन क्षेत्रों का उल्लेख कीजिए जिनमें H two S O four महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो उर्वरक बनाने में जानते हैं अमोनियम सल्फेट, सुपर फास्फेट के निर्माण में, और ये पेट्रोलियम शोधन में भी, सीसा संचायक बैटरी में, लेड स्टोरेज बैटरी बनाने में भी इसका उपयोग करते हैं। तो ये तो सिंपल आप जानते हैं। हाँ, ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, संपर्क प्रक्रम द्वारा H two S O four की मात्रा में वृद्धि करने के लिए आवश्यक परिस्थितियों को लिखना है। तो देखिए संपर्क विधि द्वारा आप जानते हैं H two S O four को हम लोग बनाते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड को बनाते हैं। तो H two S O four के निर्माण में प्रमुख पद एस ओ टू का ओ टू के साथ उत्प्रेरकी ऑक्सीकरण है। इसमें वैनेडियम, वैनेडियम ऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में इसको पहले एस ओ थ्री में हम लोग प्राप्त करते हैं और फिर इस पर जल की क्रिया करवा के H two S O four बना लेते हैं। तो याद रखना है क्या उत्प्रेरक लेते हैं, वैनेडियम ऑक्साइड लेते हैं। ठीक, देखिए वैनेडियम ऑक्साइड या ऑक्सीजन के साथ सल्फर डाइऑक्साइड क्रिया करवाएंगे तो ये सल्फर ट्राइऑक्साइड में बदलेगा, फिर जल के साथ क्रिया करवाते हैं और देखिए जल के साथ क्रिया करवा के फिर प्राप्त कर लेते हैं। तो ये तो सिंपल है। अब ये यहाँ पर अच्छा दिया नहीं है, दिया नहीं है यहाँ पर, तो आप जानते रहिए कि एस ओ थ्री के साथ वही जल की क्रिया करवा लेते हैं तो ये H two S O four बन जाता है। ठीक, इसको बैलेंस कर लेंगे आप। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, जैसे जल में H two S O four के लिए ये के ए, ये ध्यान दीजिए के ए, और यहाँ इसको आप मान लीजिए के ए टू से ज़्यादा के ए वन क्यों होता है, तो H two S O four एक द्विक्षारकीय अम्ल होता है, जानते हैं दो एच प्लस देता है, यह दो पदों में आयनित होता है, इसलिए इसके दो वियोजन स्थिरांक होते हैं, जिसे आप जब एक एच प्लस यहाँ से निकल रहा है तो H S O four minus बन रहा है और हाइड्रोनियम आयन बन रहा है, तो इसको के ए वन जो होता है ये देखिए ज़्यादा होता है, है ना, ज़्यादा होता है। लेकिन जैसे ही अगर आप H S O four minus को अगेन वाटर के साथ रिएक्शन करवाते हैं तब ऐसी स्थिति में देखिए के ए टू जो होता है, के ए टू ये और कम, इसका कांस्टेंट और कम हो जाता है, इसीलिए के ए टू अधिक होता है के ए वन से।
ठीक, ये बात आप जानते रहिए, ये तो सिंपल है इस तरीके से। और ये तो क्वेश्चन उतने इम्पोर्टेंट नहीं, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम सोच रहे हैं आप देखें। हाँ, यहाँ एक देखिए, ये दो उदाहरणों द्वारा फ्लोरीन के असामान्य व्यवहार को दर्शाइए। तो फ्लोरीन का असामान्य व्यवहार, फ्लोरीन आप जानते हैं छोटा आकार होता है, स्मॉल साइज, और अधिक विद्युत ऋणी होता है, और कम फ्लोरीन फ्लोरीन आबंध वियोजन एंथैल्पी भी होती है, आसानी से टूट जाता है। इसके आबंध कोश में डी कक्षक अनुपस्थित होता है। यही अब सामान्य व्यवहार है फ्लोरीन का। फ्लोरीन का अब सामान्य व्यवहार है। क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जो देखते हैं तो फ्लोरीन के ये अलग गुण जो इनसे पाए जाते हैं उसी को अब सामान्य व्यवहार कहते हैं। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं इसमें फ्लोरीन केवल एक ऑक्सो अम्ल बनाती है, जबकि अन्य हैलोजन अधिक संख्या में ऑक्सो अम्ल बनाते हैं। और हाइड्रोजन फ्लोराइड प्रबल हाइड्रोजन आबंध के कारण द्रव में होता है, एच एफ द्रव है, जबकि एच सी एल गैस होता है। ठीक है, ये गैस होता है, तो ये जबकि द्रव है। क्यों द्रव है, क्यों लिक्विड है? क्योंकि इसमें हाइड्रोजन बंध देखने को मिलता है। अभी थोड़ी देर पहले बताए थे ना, फोन, इनसे हाइड्रोजन जुड़ा रहेगा, फ्लोरीन से, ऑक्सीजन से, नाइट्रोजन से, तो हाइड्रोजन बंध है बना लेता है, इसलिए ये द्रव अवस्था में पाया जाता है, जबकि एच सी एल गैस अवस्था में होती है। ठीक, ये जानते रहिए। और दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन कि समुद्र कुछ हैलोजन का मुख्य स्रोत है। हाँ, समुद्र आप जानते हैं क्योंकि वहीं से लवण प्राप्त किया जाता है, तो निश्चित रूप से ये तो स्रोत होगा ही। ये उतना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। ये आप देखिए, ये आपका एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, सी एल टू की विरंजक क्रिया का कारण बताइए। तो सी एल टू की विरंजक क्रिया ऑक्सी ऑक्सीकरण के कारण होती है और नमी अथवा जलीय विलयन की उपस्थिति में सी एल टू नवजात ऑक्सीजन देता है। ये नवजात ऑक्सीजन, और यही क्या करता है, रंगीन पदार्थ को रंगहीन में बदल देता है। तो जानते रहिए, यह नवजात ऑक्सीजन वनस्पतियों तथा कार्बनिक द्रव्यों में उपस्थित रंगीन पदार्थ का ऑक्सीकरण करके उन्हें रंगहीन बना देता है। देखिए, रंगीन पदार्थ आप कोई फूल फ्लावर लिए हैं तो भीगे हुए फ्लावर को जब क्लोरीन में डालते हैं तो वो रंगहीन हो जाता है, और जैसे बाहर रखते हैं पुनः वह एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर से कलरफुल हो जाता है। अतः क्लोरीन की विरंजन क्रिया ऑक्सीकरण के कारण होती है। तो ये आप जानते रहिए इस तरीके से। वैसे ये जो सी एल टू है एक प्रबल प्रबल ये विरंजक होता है, तो इसमें तो कलर आना थोड़ा सा आ, बहुत मुश्किल होता है, लेकिन एस ओ टू जब कलर आ, को उड़ाता है तो उसमें कलर आ जाता है, री एब्जॉर्ब करता है, लेकिन इसमें नहीं करेगा, तो इसमें कलर नहीं आएगा, जानते रहिए। अभी हमने बोल दिया था कलर आ जाता है, नहीं आता, जानते रहिए, क्योंकि ये एक प्रबल, यह क्या है, प्रबल ऑक्सीकारक की तरह कार्य करता है।
ठीक, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन दो विषैली गैसों के नाम लिखिए जो क्लोरीन गैस से बनाई जाती हैं। तो एक जानते रहिए फास्जीन, फास्जीन गैस जैसे आप क्लोरोफार्म क्लोरोफार्म जानते हैं ना, उसका अगर ऑक्सीडेशन होगा तो ये बनेगा फास्जीन। और मस्टर्ड गैस, इसका तो देखिए ये विश्व युद्ध में भी यूज किया गया था, तो ये दोनों बहुत पॉइजनस गैस हैं। और इसका फार्मूला आप ज़रा देखें, इसका मस्टर्ड गैस का याद रखे रहिए कि सी एल सी एल से C H two C H two, आप ऐसे याद रखिए ना, ऐसे एक आसान सा ट्रिक बता दे रहे हैं। जैसे ये C H two double bond C H two होता है, इसके दो मॉलिक्यूल आप ले लीजिए, C H two double bond C H two है ना ये। तो अब क्या करिए कि यहाँ पर आप ये बॉन्ड तोड़ दीजिए, ठीक है, ये जो डबल है इसको सिंगल कर दीजिए, सिंगल डबल को सिंगल में बदल दीजिए, सिंगल बॉन्ड में बदल दीजिए इसको। और इसके बाद क्या करिए कि यहाँ यहाँ सी एल जोड़ दीजिए, ठीक है, सी एल सी एल जोड़ दीजिए। और इनके मध्य में यहाँ पर आप क्या करें, सल्फर जोड़ दें, इनके मध्य में क्या जोड़ दें, सल्फर, ठीक, सल्फर जोड़ दीजिए। तो इस तरीके से यहाँ आपको देखने को मिल रहा होगा, बीच में देखिए सल्फर जुड़ा है और किनारे किनारे सी एल सी एल, तो हो गया ये मस्टर्ड गैस। हाँ, ये प्रश्न है महत्वपूर्ण, आई टू से आई सी एल थ्री अधिक क्रियाशील है क्यों? तो आई टू से आई सी एल, आई टू से आई सी एल अधिक क्रियाशील होती है क्योंकि आयोडीन आयोडीन आबंध से आयोडीन क्लोरीन आबंध दुर्बल होता है और जो दुर्बल होगा वो ज़्यादा क्रियाशील होगा, परिणाम स्वरूप आई सी एल थ्री सरलता से टूट जाता है, इसलिए वो तीव्र क्रिया करता है। हाँ, ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए है, ये हीलियम को गोताखोरी के उपकरणों में उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि हीलियम ऑक्सीजन के तनुकारी के रूप में प्रयुक्त होता है और रुधिर में इसकी विलेयता बहुत कम होती है, जिससे बेंड्स, बेंड्स रोग नहीं होता, अर्थात हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी नहीं होती, इसलिए इसका उपयोग करते हैं। ये देखिए रिएक्शन दे दिया जाता है कभी-कभी संतुलित करने के लिए। जेनान के साथ फ्लोरीन है ना, जेनान हेक्साफ्लोराइड के साथ जल की क्रिया करवाएं तो देखिए यहाँ जेनान के साथ दो ऑक्सीजन दो फ्लोरीन और एच एफ निकलता है, ठीक। अब ये इसी को आपको संतुलित करना है तो यहाँ वाटर में टू लगा दीजिए, टू मॉलिक्यूल, और यहाँ फोर एच एफ, ये तो कर लेंगे बैलेंस।
ठीक, उसके बाद ये है, रेडान के रसायन का अध्ययन करना कठिन क्यों है? क्योंकि रेडान अत्यंत कम अर्धायु काल का रेडियो एक्टिव तत्व होता है, हाफ लाइफ इसका कम होता है रेडान का, और इसी कारण रेडान के रसायन का अध्ययन करना कठिन होता है। ठीक, तो ये आज हम लोग इतने क्वेश्चन देख लेते हैं और भी देखेंगे क्वेश्चन जो कि दीर्घ उत्तरी प्रश्न हैं, उनको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक्स।